कुछ स्कूल के लड़कों ने पूरी स्कूल को हैजाक कर लिया था तभी हमारी मेन गारेक्टर सबको बचाने की कोशिश करती है हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको रन हाइड फाइट ये ट्वेंटी रन्टी की एक थ्रिलर हॉल्यूड मुवी को एक्स्प्लेंट करने वालो आए हुए थे फादर ने एक एनिमल पर गूली चलाए और वो अब भी जिन्दा था फादर गहते है अगर हमने इस एनिमल को नैचरली मरने दिया तो इसे बहुत तकलीफ होगी वो उसे और भी समझा रहे थे तभी जोई एक पत्थर लेकर उसको मार डाल दिया जोई की मद पादर की आर्मी का कोड पहन कर जाती है तो उसके फादर उस पर गुस्सा होगी उन दोनों में जगड़ा चल रहा था तभी जोई का फ्रेंड लुईस उसे लेने के लिए आ जाता है उसका बहुत ही अच्छा फ्रेंड है हमेशा उसे सपोर्ट करता है स्कूल जाते हो तुम इंटलीजन्ट हो अच्छे हो इसमें कोई भी गलत बात नहीं है यहाँ फिल्ड्स में दूर नोटिस करते हैं कि इनका एक क्लासमेट कुछ अजीब सी चीज़ कर रहा है वो जमीन पर कुछ डाल रहा था लुईस कहता है कि आज स्कूल में प्रैंग डेया है इस तरी क के लिए लॉकर में कुछ रखा हुआ था आज हर जगा पर प्रैंग चल रही थी तो इनकी टीचर भी जरा अनॉइड थे बीच क्लास में लड़के आकर लड़कियों को प्राउम के लिए पूछ रहे थे जोई को इस सब बहुत ही गलत लगता है अपनी मदर की डेट के हमारे इससे इतना अपसेशन की हुए है लुईस कहता है हम वहाँ जाकर सब लोगों का मज़ा कोड़ाएंगे मज़ा आएगा लुईस कहता है कि मैं समझ सकता हूँ शायद तुम्हारी मदर की वज़े से तुम नहीं जाना चाहती है इस बात पर जोई और भी जाता घुसा ह होके उगोसे हमें वाश्रूम में चली जाती है पैरलल में हम देखते है कि एक जगह पर बम फट कर आग लग गई एक छोटी सी शेड थी जोई ने वाश्रूम में आकर देखा तो एक लड़की जिसका नाम था एना कि सीलिंग से कुछ ले रही थी जोई देखने की कोशिश करती है पर उसे कुछ भी मिलता नहीं पर हमें पता चलता है यहाँ पर एना ने गन चिपाई हुई थी जोई को हमेशा उसकी मदर दिखती रहती है मदर ने उसे गाओ कि लूई से एक अच्छा लड़का है जोई कहती कि मैं यहाँ से जल से निकलने वाली हो उसे किसी की भी फिलिंग्स हट नहीं करने इसके बाद अचानक से कैफिटेरे के दर्वाजे तोड़कर एक वैन अंदर आ जाती है कुछ लड़के बाहर आये जिनके पास गन थी आना भी अपनी गन निकाल लेती है यह डारेक्ली दो-चार लोगों को मार डालते है इनके लीडर का नाम था ट्रिस्टन गोली लगने की वज़े से एक लड़की इंजोड होकर वाश्रूम में आती है जोई सब देखकर बहुत डर गई थी ट्रिस्टन सब से कहता है कि अगर तुम्हें जिन्दा रहना है तो हमारी सारी बाते माननी पड़ेगी उसने एक लड़के को देखा चो ट्रि ट्रिस्टन ने लड़की को फोन निकालने के लिए कहा उससे कहता है अगर तुम्हारे लास्टे है तो तुम अपनी मदर से क्या बात करना चाती हो यह सब बोल डालो उस लड़की ने फोन पर सारी सिच्वेशन बताती और इसकी मदर ने पुलीस को कॉल कर दिया था पैरलल होती है तो कहता है कि मैं हैपी था जो इस सीरिंग से क्रॉल करकर जा रही थी पर इंट टूट गए और वो किचन में नीचे गिर जाती है डिस्टन ने सुना और अपने फ्रेंड को कहता है जो भी है जाकर उसे मार कर आओ जोही डर कर छुप गई थी उसके साथ कीचन की शेप भी वही पर अल्रेडी छुपी हुई थी ट्रिस्टन का फ्रेंड क्रीस इनके पास आ रहा था अगर उन्हें ढून लेता है तो इन दोनों की डेथ हो जाएगी ये बात कंसिडर करकर जोही को बचाने के लिए शेप बाहर आ जाती है क्रीस ने उसे तुरंद मार दिया ट्रिस्टन फे स्कूल के डेस्क को कॉल लगा था और कहता कैफेटेरिया में लाइव शुटिंग चल रही है तुम्हें इसके बारे में कुछ करना चाहिए ये न्यूज मिलने की तुरंद बाह स्टाफ को लॉक्डाउन कर देना चाहिए था पर स्कूल की पॉलिसी थी पहले इस बात को कंफर्म किया जाए एक बहुत ही बड़ी गलती थी पैरलल में जोही स्लोली स्कूल से बाहर निकल जाती है वो अपनी जान बचा कर यहां से भागने वाली थी पर वो रियलाइस करती कि ऐसा हो नहीं कर सकती कुछ स्टूडन स्कूल में आ रहे थे वो जल्दी से जाकर उन्हें वान कर देती है सब लोगों को वान करने के लिए एक फ्रेंड उसकी मदद करने लग गई रिस्टन सब लोगों को मोबाइल निकारकर लाइव स्ट्रीमिंग करने के लिए खायता है यानि कि पुलीस न्यूस सब को इसके बारे में पता चल सके लुइस स्कूल का पेज मैनेज करता था तो इस वज़े से उसके सबसे ज़ादा फॉलोर्स थे ट्रिस्टन को इस पता चलने के बाद वो लुइस के मोबाइल से स्ट्रीम करता है ट्रिस्टन को समझाने के लिए गाड के साथ स्कूल का काउंसिलर आया वो इसे कहता है कि मैं तुम्हें हेल्प करना चाहता हूँ अभी भी कुछ भी बिगड़ा नहीं है सब कुछ ठीक हो सकता है ट्रिस्टन कहता है कि लास्ट वीक में तुम्हारे पास आया था मुझे लगा था कि तुम एक्च्वल में मेरी हेल्प करोगे मैं इसके लिए एक्साइडेड था बर तुमने मुझे कहा कि मेरा लाइफ में कुछ भी नहीं होगा उगसे में कांसिलर को मार डालता है गार्ड वेचारा बहुत ही डर गया था अपने पैंट्स में हो पेशाप कर देता है ट्रिस्टन ने उसे जाने दिया ताकि उसकूल के स्टाफ को मैसेज दे पाए पैरलल में जोय हर क्लास्रूम में जाकर सबको वान कर रही थी यहाँ से जल्दी से निकल जाए आज प्रैंक दे था तो एक टीचर उन्हें सिरियसली लेते नहीं अगले क्लास्रूम में जाकर जोय ने खिड़की खोलकर डारेकली उन्हें वार्निंग दी इस तरीके से एकी क्लास्रूम में जाना ज़रा डिफिकल्ट हो सकता है इस वज़े से जोय ने फायर अलम बजा दिया सब लोग क्लास्रूम से बाहर निकलने लग गए थे तबी डिस्टन की गल्फरेंड एना यह जाकर इसका फ्यूज निकाल लेती है टीचर्स को भी लगा कि यह सिर्फ एक प्रैंक है तो सब लोग फिर से ग्लास्रूम में चले जाते हैं पुलीस को जब सारी सिचुएशन के बारे में पता चला तो शेरिफ कहता है हमें इसके बारे में एक्स्पिरियंस नहीं है हम हमारे ओफिसर्स को कॉल करते हैं उनकी टीम आने का वेट करेंगे जो भी चल रहा था इसके बारे में स्कूल के सिकूरिटी को पता चलने के बाद लॉक्डाउन लगा देते हैं यानि कि सब लोग खुद को क्लास्रूम में बन कर लेंगे नेकसिन में पुलिस स्कूल में पहुचे उन्होंने अंदर जाने की कोशिश की परडायगली बम पढ़ गया इसमें दो-तीन लोगों की डेथ हो जाती है इनकी लाइव स्ट्रीम की वज़े से इन्हें न्यूज मेडिया कवरेज भी मिलने लग गया था यही ट्रिस्टन पहले से जाता था जोई देखकर वहाँ पर पहुच गे पुलिस ओफिसर का फोन ले लेती है अभी भी उसकी मदर उसे दीख रही थी उसी मदर उसे गहती है तुमने अब तक मुझे जानने नहीं दिया है अचानक से एना वहाँ पर चेक करने के लिए पहुच जाती है तो जोई ने इस तरीगे से प्रिटेंड किया कि ओं मर ही चुकी है डेड़ बॉड इसके फोटो निकालकर एना ने ट्रिस्टन को बेजी ट्रिस्टन ने लाइव स्ट्रीम पर दिखाता है एना के जाने के बाद फिर से जोई क्लासरूम के पास जाती है कहती कि जल्दी से यहाँ से निकल जाओ ये करते होए उसे एना ने देख लिया उस पर वो गोली चलाने लग गए स्टूडन्स ने प्रैंग के लेक पूरे रूम को बलून से भर दिया था उसमें वो घुच जाती है क्रिस्टन अब हर क्रासरूम में जाकर वहाँ से स्टूडन्स को कैफेटिरिया में लेकर आ रहा था एक टीचर ने उसे कहा कि तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए ट्रिस्टन उसे याता है कि आप अपने कपड़े निकालो और मैं किसी को भी हट नहीं करूंगा ट्रिस्टन उसे कुछ भी करवा सकता था तो लुईस ने उन्हें बचाने के लिए ट्रिस्टन से कहा कि मैंने यहाँ पर कमेंट स्टार्ट कर दिया लोग तुमसे क्वेस्चन्स पूछ रहा है इसको आंसर देने के लिए टीचर को छोड़ देता है जोई का पीछा करते हुए एना बलून की रूम में आगे वो हर जगा पर गोली चलाने लगके तब जोई उस पर हमला कर देती है एना की गन लेकर जोई ने एना कोई मार डाला यह फाइट करते हैं उसके पेर पर छोट आ गई थी ट्रिस्टन से बात करने के लिए उसके मदर के घर पर पुलीस पोहच जाते है तो उन्हें पता चलता है यह मदर की अल्रेडी डेथ हो चुकी है ट्रिस्टन नहीं उन्हें मार दिया था बाहर पुलीस अंदर आने के लिए रेडी हो रहे थे यह सब क्रिस ने न्यूस पर देखा वो गुस्ता हो जाता है और डारेगली सब पर गोली चलाने लग गया सब लोग बहुत ही ज़ादा डर गए थे प्रिस्टन का और एक फ्रेंड इसमें था जिसका नाम था कीप यह भी क्लास्रूम में जाकर सब लोग को कैफेटरिया में लेकर जा रहा था सब को बचाने के लिए जोई उसके पास से गुजर दिया वो उसका पीछा करने लग गया एना कि डेट बॉड़ी उसने देखी तो जोई कहती है कि मैंने उसे मारा वो और भी जाता गुस्सा हो जाता है उसका पीछा करने करते हैं एक हौलवे में आता है जहाँ पास स्टूड़न ने सब लोग फिसले इसके लिए कुछ करकर रखा था इससे फिसल कर उसकी गन उसे चली जाती है जोई ने फिर उसे बहुत मारा और हतकडियों से बन कर दिया जोई को फिर से उसी मदर दिखती है मदर ने कहा तुम्हें अब जिंदा रहना है मेरे जाने के बाद तुम्हें कितना भी बुरा लगाओ फिर भी सर्वाइवल के लिए तुम्हें फाइट करना पड़ेगा तभी कीप को होश आ जाता है जोई ने पूछा कि तुम ये सब कर क्यों रहे हो कीप ने कहा कि मेरा हमेशा सब लोग मजाग उड़ाते थे कुछ बच्चों ने उसकी पैंड उतार दी थे तो उसके बाद से हमेशा सब लोग उसका मजाग उड़ाने लग गए यहाँ तक की टीचर भी उसका मजाग उड़ाते है जोई कहती कि तुम्हारे साथ गलत हुआ पर तुमने जिन लोगों को मारा उन मेंसे कुछ लोग इनोसेंट भी थे शायद उन्हें पता भी नहीं था कि तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी हुआ था अब तुम ऐसे ही हमेशा के लिए मजाग बनकर रह जाओगे स्कूल की निउस सुनने के बाद जोई के फादर है देखने के लिए पहुँच गए अंदर की सारी लाइव स्ट्रीम वो भी देख रहे थे जोई ने कीप की गन ली और सब लोग को बाहर निकालने के लिए वो हेल्प करने लग गए वो बाहर शेरिफ को कॉल लगा थी उस ने का निऊस पर हम सब लोग स्कूल से बहार निकल रहे है यह दिखना नहीं चाहिए शेरिफ नी निउस वालों से बात की तो निउस वाले मान नहीं रहे थे तो शेरिफ कहते हैं कि मैं अंदर Tristan को call लगात ओ इसे तुम शूट करना शेरिफ Tristan को समझाने की कुशिश करते हैं पर Tristan कहता है कि आव ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते जिससे मैं मेरा माइंड चेंज कर दूँगा ट्रिस्टन की व्यूज बढ़ रहे थे और उसे मज़ा आ रहा था उसने एना को कॉंटेक करने की कुशिश की तो पिक अप नहीं कर रहे थी उसने कीप को भी कॉल लगा तो ये फोन जोई के पास है वो समझ गया कि कुछ ना कुछ तो गड़ बड़ है वो डारेकली पूछने लग गया कि अना के साथ क्या हुआ जोई गया दी कि मैंने उसे मार डाला है ट्रिस्टन ने उसे धमगी दी कि जल्दी से यहाँ पर तुम वापस आ चाओ वरना मैं एक एक करकर सब लोग को मार डालूँगा ये वार्निंग देते हुए भी उसने एक लटकी को मार डाला जोई फिर किप के पास है उसे कहती है कि आज तक तक तुमारा सब लोग मजाग उड़ाते रहे पर अब तुमारे पास चांस है मुझे ट्रिस्टन से रणने में मदद करो अज सब लोग तुमें हिरो समझेंगे किप भी इस बात के लिए मान जाता है जोई के फादर उसे मदद करने के लिए अपनी स्नाइपर निकाल लेते है और दूरसे स्कूल पर नज़र रख रहे थे जोई भी ट्रिस्टन के पास पहुची उसे आता है तुम चाहती क्या हो क्या तुम्हें भी पॉपिलर बनना है जोई यह सब नहीं चाहती वो से ब लोग को बचाना चाहती है उसे मारता इससे पहले खिव वहाबर पहुच गया वो शूट करता है तो ट्रिस्टन के आम पर लग के मौके का फायदा उठा कर जोई लुईस को लेकर वहाँ से भाग जाती है ट्रिस्टन ने क्रिस को कहा कि जाओ उनका पीछा करो और वो मोबाइल वापस लेकर आओ क्योंकि उसी पर लाइफ स्टीम चल रही थी इस शूटिंग में लुईस को भी गोली लग गई थी जोई यह देखकर उसे लेटा देती है उसने उसे कहा कि तुम मेरे लाइफ में बहुत इंपोर्डन्ट हो मुझे इसे छोड़ कर मच जा उसे किस कर लेती है लुईस उसे बताता है कैफिटेरे के वैन में उन्होंने बहुत सारे कैंसल आया है इससे उन्होंने भॉम बना हुआ है लुईस ने जोई को आगे बढ़ने के लिए का जोई का पीछा करते हुए क्रिस भी लाब में पहुत चुका था जोई ने आग लगा कर उसे इंज़ूर करने की कोशिश की पर उसे जादा सक्सेस हो नहीं पाती उसे मारने वाला था तब ही जोई के फादर ने उसे खिड़की से देखकर शूट कर दिया गोली चलने के आवास से पूलीस जाकर जोई के फादर को अरेस्ट कर लेते हैं जोई ये सब देख रही थी जोई ने फिर क्रिस की फोटो ट्रिस्टन को भेज दी वो गहती है अब तुम्हें कोई भी याद नहीं रखेगा न्यूस पर हर जगा पर सब लोग मेरी बारे में बात करेंगे ट्रिस्टन डिस्टब होकर वैंग के बाम को एक्टिवेट कर देता है और वहाँ से वो भागने लग गया जोई कैफिटेरी में आकर सब लोग को बाहर भेज देती है गाड़ी में का बाम देखकर गाड़ी स्टार्ट की उसे बाहर निकाल दिया गाड़ी का बम फट जाता है और सब लोग बच जाते है और भी पुलिस अब अंदर आ गए थे वो ट्रिस्टन को अरेस्ट करने वाले थे तो ट्रिस्टन ने और एक बाम को एक्टिवेट किया इस बाम के साथ उन्हें ट्रिस्टन की डेट बॉड़ी भी मिली जोई को यहां से भागता वादे एक पुलिस भी उसे अरेस्ट कर लेते है अब जोई को लास्ट बार उसकी मदर दीखती है वो उसे कहकर जाती कि मैं तुम पर प्राउड हूँ और इसके बाद उसका दीखन लगा यह ट्रिस्टन था और वहां से भाग रहा था जंगल में आकर अपना पासपोर्ड और पेसे निकाल लेता है जोई ने अपनी फादर की गन ली और दूर से उसे शूट कर दिया जोई ने कहा कि अब तुम तडब तडब कर मरोगे और तुमें डिजर्व करते हो ट्रि मदर को एक प्रॉपर फेरवेल दिया इसके साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दिजेगा बहुत सारी मुविज लेका रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिवे के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप उपने आपका खैल रखिया है